नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्काई सामान्य अध्ययन पर। दोस्तों, हम लोग यहाँ पर आज डिस्कस करने चल रहे हैं आज यानी 22 नवंबर 2020 को संपन्न विधान परिषद के अंतर्गत रिव्यू ऑफिसर की वैकेंसी के अंतर्गत ये पेपर जो कि आज ही संपन्न हुआ है। तो दोस्तों, हम लोग इसको डिस्कस करने चल रहे हैं और डिस्कस करने से पहले आप सभी को बताना चाहेंगे कि इस प्रश्न पत्र में कुल सौ क्वेश्चन पूछे गए थे और इन सौ क्वेश्चन में फिफ्टी फिफ्टी का वेटेज था, यानी फिफ्टी क्वेश्चन हिंदी के और फिफ्टी जनरल अवेयरनेस के। और दोस्तों, यहाँ पर जो सामान्य अध्ययन के पचास क्वेश्चन पूछे गए थे तो उन्हीं के अंतर्गत जनरल साइंस और मेंटल एबिलिटी के भी कुछ सवाल थे। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए भी इंपॉर्टेंट होंगे, तो बहुत ध्यान से देखना है दोस्तों सारे क्वेश्चन को। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल उत्तर भारत में रबी फसल का उदाहरण नहीं है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर उदाहरण नहीं है पूछा गया है, तो बहुत ध्यान से देखना है को। और देखिएगा, गेहूँ, सरसों, सूरजमुखी और मूंगफली। तो दोस्तों आपको पता है कि गेहूँ, सरसों, सूरजमुखी सब रबी के अंतर्गत हम लोग रखते हैं, जबकि मूंगफली जो है वो रबी के अंतर्गत हम लोग इसको शामिल नहीं करते, क्योंकि इसकी जनरल जो बुआई होती है वो जून से जुलाई मंथ के अंतर्गत हम लोग इसको समझ सकते हैं। तो मूंगफली इस प्रश्न का राइट आंसर हुआ। और दोस्तों आपको बताते चलें कि यहाँ पर जो टिक लगे हुए हैं, क्योंकि ये पीडीएफ भी हमको प्राप्त हुई है अदर किसी रिसोर्स से, तो आप इस टिक पर मत जाइएगा, बल्कि जो प्रश्न हम आपको जिसका आंसर बताते चले हैं आप उसको ध्यान से देखिएगा। तो ज़रूरी नहीं कि इस पर जो टिक लगे हैं वो सही हो। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर आगे बात करेंगे। सेकंड क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों डब्ल्यूटीओ आप जानते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, और इसका हेडक्वार्टर आपको याद रखना है स्विट्जरलैंड। ठीक है दोस्तों, जेनेवा कहाँ पर? स्विट्जरलैंड। तो ऑप्शन कौन सा इसका सही हो जाएगा? बी ऑप्शन। अब दोस्तों आपको बताते चलना है कि डब्ल्यूटीओ में वर्तमान में कितने मेंबर हैं, सदस्य डब्ल्यूटीओ के कितने हैं, आपको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर देना है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखिएगा। दोस्तों भारत के राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग की वर्ष में स्थापना, जनसंख्या आयोग की स्थापना पूछा गया है, तो आपको पता है दोस्तों पॉपुलेशन कमीशन जो कि 2000 को स्थापित किया गया था, जून 2000 को, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 2000। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रीय गीत। दोस्तों प्रतीक चिन्ह से क्वेश्चन लगभग हर पेपर में बन जाते हैं, और ऐसे मित्र जिनको कि अभी भी डाउट है प्रतीक चिन्हों पर उठने वाले क्वेश्चंस को लेकर के कि क्या हो सकते हैं, कैसे हो सकते हैं, तो उसके लिए इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आपको प्रतीक चिन्ह के नाम से, इंडिया प्रतीक चिन्ह के नाम से एक वीडियो मिल जाएगा, जो कि बेसिक वाली प्लेलिस्ट आप जब खोलेंगे तो वहाँ पर ये वीडियो आप देख डालिएगा। तो प्रतीक चिन्ह से बनने वाले जितने भी सवाल हैं उनको मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको बताया है, तो उसको अगर आप दो तीन बार देख लेंगे अच्छे से तो क्वेश्चन वहाँ से आपको क्लियर हो जाएंगे और सारा डाउट भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो प्रतीक चिन्ह यहाँ पर बात की गई है किसकी, राष्ट्रीय गीत की, तो चौबीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी यहाँ पर इसको हम लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस वर्ष प्लूटो को बौना ग्रह यानी ड्वार्फ प्लेनेट घोषित किया गया? अब आपको पता है कि दोस्तों वर्तमान में जो ग्रह हैं कुल, अब कुल ग्रहों की बात करें हम लोग तो हमारे सोलर सिस्टम की बात करेगा, ठीक है दोस्तों। तो उसमें आठ हैं, जिसको पहले हम लोग नौवां ग्रह मानते थे यानी प्लूटो, उसको बाहर कर दिया गया है, यम को बाहर कर दिया गया है। तो इसके लिए आपको याद रखना है कि 2006 में मीटिंग हुई थी अंतर्राष्ट्रीय खगोलिकीय संघ की, तभी इसको ये बाहर की करने का निर्णय लिया गया है। और ऐसे स्टूडेंट जिन्हों जिन्होंने क्लास नोट्स में इस चैप्टर को पढ़ा भी है तो वहाँ पर मैंने बात लिखवाई भी है। जो कम यहाँ पर जो ड्वार्फ ग्रह घोषित किया गया यानी बौना ग्रह घोषित किया गया इंटरनेशनल खगोलिकीय संघ के द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय खगोलिकीय संघ के द्वारा, वो कब? 2006 में। तो आई होप फाइव का राइट आंसर आप याद करके रखेंगे अब 2006। चलिए देखिएगा, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में मिर्ज़ापुर में उत्सव आयोजित किया जाता है। दोस्तों मिर्ज़ापुर जो उत्सव मिर्ज़ापुर में आपको याद रखना है वो कजरी उत्सव होता है। गंगा महोत्सव, आयुर आयुर्वेद महोत्सव, दोस्तों आयुर्वेद महोत्सव भी इम्पोर्टेंट है झांसी में। और गंगा महोत्सव और बुद्ध महोत्सव कमेंट करके बताइएगा कहाँ पर इम्पोर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। आयुर्वेद महोत्सव झांसी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिएगा, नाग का, नाग मिसाइल का हेलीकॉप्टर जो रूप है वो आपसे पूछा गया है, इसका राइट आंसर दोस्तों हेलिना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, 2020 में time to care, time to care report publish हुई थी और यहाँ पर पूछा गया है कि किस संगठन द्वारा जारी की गई है, तो ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की गई है। एट में बी ऑप्शन को आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन, दोस्तों ये आगामी परीक्षाओं के लिए भी इंपॉर्टेंट सवाल है। सातवां विश्व शहर यानी जो वर्ल्ड सिटी समिट है वो आयोजित की गई थी कहाँ पर? सिंगापुर में, ठीक है दोस्तों। जुलाई 2020 में इसका आयोजन कहाँ किया गया था? सिंगापुर में इसका आयोजन किया गया था। तो इसको आपको याद करके रखना है, सातवां विश्व शहर शिखर सम्मेलन कहाँ पर? सिंगापुर में। नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन है, इनको आप सॉल्व कर लीजिएगा। पीडीएफ आपको डाउनलोड कर ले कर लेना है Teligram चैनल से हमारे, और Teligram चैनल का जो लिंक है वो आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, चंदेरी का युद्ध पूछा गया है। दोस्तों बाबर के सभी युद्ध इंपॉर्टेंट हैं, चाहे वो पानीपत का हो, ठीक है दोस्तों, चाहे वो खानवा का हो या चंदेरी का हो या घाघरा का। तो कॉन्टिन्यूसली हमने आपको बताया भी था 1526, 27, 28 और 29, इनको याद रखना है। 1526 में अगर हम लोग बात करेंगे तो पानीपत फर्स्ट वार, बाबर और इब्राहिम लोदी, लोदी वंश का शासक। और फिर 1527 खानवा युद्ध, खानवा आगरा के निकट, बाबर और राणा सांगा के मध्य वो युद्ध था। और फिर 1528 दोस्तों यहाँ पर बोला गया है चंदेरी युद्ध के बारे में, तो बाबर और मेदिनी राय यानी कह सकते हैं मुगल और राजपूतों के मध्य, तो राजपूतों की तरफ से नेतृत्व किसने किया था? मेदिनी राय ने। ये छोटे सवाल दोस्तों फैक्चुअल बार बार पूछे जाते हैं वो वॉर से रिलेटेड, इनको याद रखना है। और नहीं तो फिर आपको अगर इसमें भी कन्फ्यूजन हो रही हो तो दोस्तों इनकी पीडीएफ भी लगातार हम और इनके जो जनरल क्वेश्चन है वो सेंड करते रहते हैं, तो आप उसको Teligram चैनल जरूर ज्वाइन करके रखिएगा, आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है वहाँ से। और पंद्रह सौ उनतीस की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो घाघरा यानी बिहार घाघरा में घाघरा युद्ध हुआ दोस्तों बाबर और महमूद लोदी के मध्य। तो ये बाबर के जो ये वॉर हैं कॉन्टिन्यूसली ये इंपॉर्टेंट है सभी। फिलहाल यहाँ पर आपसे पूछा गया है चंदेरी का युद्ध, तो बाबर और मेदिनी राय, यहाँ इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 1861 में किसके नायकत्व में प्रगतिशील विचारों का समाजपत्र इंडियन मिरर। अब इंडियन मिरर के संपादक दोस्तों एस के घोष हैं, एस शिशिर कुमार घोष, तो आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ में डी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, चटगांव शस्त्रागार लूट आपको याद होगा 1930 में किस किसके लिए, सूर्य सेन। ठीक है दोस्तों, तो सूर्य सेन क्रांतिकारी घटना के अंतर्गत हम लोग इसको शामिल भी करते हैं। तो क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, रिपीटेड सवाल है दोस्तों। अब दोस्तों एक बात आप समझ के चलिए, यहाँ पर जो 50 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के और 50 हिंदी के, यानी 100 क्वेश्चन है, यहाँ पर गलती के बहुत कम चांस है, क्योंकि दोस्तों ये विधान परिषद की जो वैकेंसी थी इसमें नंबर ऑफ पोस्ट बहुत ही कम है, बहुत कम का मतलब ना के बराबर। तो अगर आप ऐसे क्वेश्चन गलत करेंगे तो वैसे भी आप कंपटीशन से बाहर हो जाएंगे। तो दोस्तों सूर्य सेन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा, अगर चुनाव में कोई उम्मीदवार मांग करता है तो निम्नलिखित में से कौन चुनाव में मतदान करने वाले मतों की पुनर्गणना का आदेश दे सकता है। अब एग्जामिनर यहाँ पर ऑप्शन से खेल गया है, देखिए क्या लिखा है उसने। ऑप्शन ए में उसने लिख दिया है मुख्य चुनाव आयुक्त, फिर बी में लिख दिया है भारत का चुनाव आयोग, सी में लिखा है निर्वाचन क्षेत्र का मुख्य निर्वाचन अधिकारी और डी में लिखा है चुनाव क्षेत्र का रिटर्निंग ऑफिसर। तो दोस्तों यहाँ पर बात की गई है कि मांग की जा रही है किसके लिए, मतदान करने वाले मतों की पुनर्गणना के लिए, दोबारा से काउंटिंग हो उसके लिए मांग की जा रही है। तो ऑर्डर कौन करेगा? तो दोस्तों क्योंकि ऑर्डर करने की बात जहाँ तक रिलीज करने की बात है तो, तो चुनाव आयुक्त का ही काम है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो होगा। लेकिन क्योंकि अब उसके साथ जो है दो लोग और होते हैं तो इसको हम लोग एक ना बोल करके यहाँ पर चुनाव आयोग ही इसका राइट आंसर मानेंगे। फिलहाल आयोग इस पर क्या अपनी राय देता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन इसका बी राइट होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, केंद्र राज्य केंद्र राज्य संबंधों की समीक्षा करने हेतु तो कौन सा आयोग जो है यहाँ पर नियुक्त किया गया? तो बार बार सवाल आता है दोस्तों ये सरकारिया आयोग, कौन सा? सरकारिया आयोग। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए संथानम आयोग का गठन किस लिए किया था, किया गया था, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, सारे सवाल पूछे गए हैं। और ये क्वेश्चन तो बिल्कुल घिसा पिटा सा सवाल है, सरकारी आयोग। नेक्स्ट देखते हैं एट्टीन नंबर। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है लक्षद्वीप मिनिकाय द्वीपों को अलग करती है, आठ डिग्री, नौ डिग्री, दस डिग्री, या कौन सा चैनल इसको अलग करता है। तो जनरल ज्योग्राफी का लेक्चर अगर स्टूडेंट ने किसी ने अटेंड किया है या नहीं भी किया है तो मैं दोस्तों एक बार फिर से यहाँ पर उस ट्रिक को आपको मेंशन करना चाहूँगा। मैंने आपको वहाँ पर बताया था कि एक सेंटेंस याद रखना है, मामी लक्ष्मी छोटी कार में, ये सेंटेंस याद रखना था आपको। और यहाँ पर मैंने आपको बताया था आठ लिख देना है, यहाँ नौ लिख देना है और यहाँ दस लिखना है। तो आठ नौ दस डिग्री क्या हो गए, ये जो डिवाइड कर रही हैं रेखाएँ, ये वो हो गई। ठीक है दोस्तों, ऑन मैप चीज़ें आपको क्लियर होंगी थोड़ा सा, नहीं तो फिर थोड़ा सा वो डायग्राम याद करेगा। अब आठ डिग्री की बात करेगा दोस्तों तो मामी मालदीव और मिनिकाय, यहाँ पे पूछ किसको रहा है, लक्षद्वीप और मिनिकाय को। फिर नौ पे आ जाइएगा, बोल रहा है लक्ष्मी, तो लक्ष्य से लक्षद्वीप, मी से मिनिकाय, तो इस लक्ष्य के ऊपर कौन सा लिखा है, नौ, आठ नौ तो दस से कंटिन्यू हम पढ़ेंगे। फिर छोटी कार में, तो छोटी से छोटा अंडमान और कार से कार निकोबार, इसको कौन अलग करेगा, दस डिग्री चैनल। तो आई होप दोस्तों ये क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं और इसको बहुत आसानी से आपको समझाया भी गया था, क्लास में भी समझाया गया था, ऐसे दोस्त जो रेगुलर क्लास कर रहे थे। तो दोस्तों यहाँ पर बात की गई है यहाँ पर लक्षद्वीप और मिनिकाय, तो लक्ष्मी यानी नौ डिग्री। अब राइट आंसर इसका आप समझ सकते हैं कहाँ पर, यहाँ पर नौ डिग्री ऑप्शन देखिएगा, ये सी ऑप्शन। ठीक है दोस्तों, तो उसी शॉर्टकट से आपको याद रखना है, मामी लक्ष्मी छोटी कार से। चले नेक्स्ट देखिए, विक्टोरिया झील, कॉमन सा क्वेश्चन है। विक्टोरिया झील अफ्रीका महाद्वीप की बड़ी सी झील है, सबसे बड़ी झील है। ठीक है दोस्तों, नील नदी का उद्गम भी है। अब नील नदी के दो उद्गम हमने आपको बताए थे, थोड़ा सा डायग्राम आपको याद होगा, तो अफ्रीका इसका राइट आंसर है। बीस नंबर में आइएगा, निम्नलिखित में से कौन सी बिजनौर से होकर गुजरती है, कौन सी नदी, यहाँ पर देखिएगा गंगा, बिजनौर। ठीक है दोस्तों, सबसे उत्तरी हिस्सा तो गंगा रिवर यहाँ पर। अगला देखिएगा, निम्नलिखित स्मारकों में कौन सा राजस्थान में स्थित है? तो दोस्तों सांची स्तूप मध्य प्रदेश में है, चार मीनार हैदराबाद, हम्पी कर्नाटक में। तो बचता कौन है, नाहरगढ़। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, कालीकोट थर्मल पावर स्टेशन स्थित है। दोस्तों कालीकोट जो थर्मल पावर स्टेशन है वो जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर राज्य में। स्थान आपको शायद याद हो, न्यूज़पेपर जो लोग पढ़ते हैं उनको याद होगा, राजौरी। राजौरी सेक्टर में आतंकवादी घटनाएँ भी होती रहती हैं, तो राजौरी में ही स्थित है थर्मल कोट, जो thermal station, Kalakot thermal station. ठीक है दोस्तों, तो राजौरी इसलिए न्यूज़पेपर हमने आपसे बोला है कि आप ज़रूर पढ़ा करिए इन घटनाओं को लेकर के खास करके। तो ये कालाकोट के दोबारा मांग इस पर चली थी, तो शायद उसी से एग्जामिनर का माइंड इधर गया होगा कि वो एक क्वेश्चन को पूछ ले। तो कालाकोट थर्मल पावर स्टेशन कहाँ याद रखना है दोस्तों? जम्मू कश्मीर, राजौरी। मुकुर्थी शिखर, मुकुर्थी शिखर नहीं याद है तो मुकुर्थी नेशनल पार्क, आपको एक नेशनल पार्क की पूरी लिस्ट यहाँ पर कंफर्म करवाई गई थी। तो मुकुर्थी नेशनल पार्क दोस्तों आपको याद रखना है कहाँ पर है, तमिलनाडु राज्य में। और दोस्तों अगर राष्ट्रीय उद्यान पर अभी भी आप कंफ्यूज होते हैं तो राष्ट्रीय उद्यान का भी वीडियो आपको चैनल में मिल जाएगा, उसको पूरा देख डालिएगा दो तीन बार अच्छे से। पीडीएफ आपको Teligram से वहाँ पे मिल जाएगी। तो कोई भी राष्ट्रीय उद्यान आपसे पूछेगा तो आप गड़बड़ नहीं करेंगे। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर मुकुर्थी पीक आपको नहीं पता है, लेकिन मुकुर्थी नेशनल पार्क स्थित है, तो इसके थ्रू आप इसको कर लेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक पाँच कार्बन वाली शर्करा का उदाहरण है? तो राइबोज डी ऑप्शन यहाँ पर करेंगे। किसी वन की ऊर्जा का पिरामिड, अब वन के लिए बोल रहा है दोस्तों, तो वन के लिए जो बेस होगा वो वृक्ष ही होंगे, यानी आधार इसका बड़ा होगा, तो पिरामिड इसका हमेशा सीधा ही बनेगा। ठीक है दोस्तों, बी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। गंधक का परमाणु भार 16, यहाँ पर ए ऑप्शन। फिर बोला गया है ऊर्ध्वपाती प्रकृति का नहीं होता है, यानी कि जो सॉलिड होगा वो लिक्विड में ना परिवर्तित होकर के सीधे वेपर यानी भाप बन जाएगा, तो ऐसा कौन सा है? तो आयोडीन, कपूर तो नेचुरल आप सभी लोग जानते हैं, नेप्थलीन है ना, तो यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट आई थिंक इसको आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में बी ऑप्शन। नेक्स्ट देखिएगा, डेविडसन और जर्मन का प्रयोग प्रायोगिक पुष्टि प्रदान करता है। इस क्वेश्चन को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ट्वेंटी एट क्लियर करके बताइएगा। नेक्स्ट देखिएगा ट्वेंटी नाइन नंबर पे आइएगा। प्रकाश का जो ड्यूअल नेचर है, दोहरी प्रकृति तरंग और कणों को प्रदर्शित करती है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट थर्टी और थर्टी वन, थर्टी वन देखिएगा, तोता, बतख, चिड़िया, गिद्ध, आप समझ सकते हैं कौन सा भिन्न है। थर्टी थ्री पर आइएगा, बजट तैयार करने की जिम्मेदारी है किसकी दोस्तों? डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, यानी आर्थिक मामलों के विभाग को, तो थर्टी थ्री का राइट आंसर सी हो जाएगा। थर्टी फोर दोस्तों, नोबेल प्राइज़ 2020 रिसेंटली अनाउंस भी हुए, बताए भी गए सारे क्वेश्चन वहाँ से उठना श्योर था। इसका बहुत शॉर्ट ट्रिक में आ, हमने आपको क्लास में डिस्कस किया था, कोचिंग क्लास में। लेकिन अगर ऐसे स्टूडेंट जिन्हों जिनको अभी भी नोबेल प्राइज़ 2020 में कन्फ्यूजन होती है, अगर आ, किसी भी प्रकार की, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, वीडियो में डाल दूँगा एक, तो जिससे कि बिल्कुल शॉर्ट तरीके से आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी और ये क्वेश्चन फिर आगे बनना ही बनना है। हेपेटाइटिस सी वायरस के लिए दिया गया था, मेडिसिन मेडिसिन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, फोटो पत्रकारिता श्रेणी में रामनाथ गोयनका अवार्ड। दोस्तों यहाँ पर जनरल क्वेश्चन रामनाथ गोयनका अवार्ड से है तो पत्रकारिता का श्रेष्ठ अवार्ड, श्रेष्ठ अवार्ड में से एक, लेकिन ऐसे पूछे नहीं जाते हैं, यहाँ पर पूछ लिया गया है। तो इसकी क्योंकि कैटेगरी बहुत सारी होती है तो आपको याद करने में बड़ी मुश्किल होती है, लेकिन थोड़ा सा अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा चीज़ों को तो फोटो पत्रकारिता आपको याद आया होगा। हालांकि दीपंकर घोष और दीति वाजपेयी को भी रामनाथ गोयनका अवार्ड मिला है, लेकिन इसने रख दिया है यहाँ पर, कैटेगरी इसने बांट दी है फोटो जर्नलिस्ट यानी कि फोटो पत्रकारिता, तो सी सुरेश कुमार को दिया गया था। बी ऑप्शन इसका राइट होगा। थर्टी सिक्स क्वेश्चन पुराना है, लेकिन अब क्योंकि फर्स्ट स्टेट है तो पूछा ही गया है। ड्रोन पारिस्थितिकी तंत्र, तो दोस्तों ड्रोन पारिस्थितिकी तंत्र के लिए आपसे बोला गया है कि कौन सा स्थापित करने वाला कौन सा राज्य है, तो ड्रोन पारिस्थितिकी तंत्र स्थापित करने वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों आंध्र प्रदेश, ए ऑप्शन है, आंध्र प्रदेश में पहली बार सेटअप किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा देश फीफा विश्व कप 2022 की मेजबानी कर रहा है? तो कतर। दोस्तों, आगामी जितनी भी खेल प्रतियोगिताएँ हैं सबकी पीडीएफ भेजी गई है। मैंने बार बार आपसे बोला हूँ, जिनके पेपर लगे हुए हैं उसमें सब कुछ ये क्वेश्चन मेंशन डायरेक्ट मैंने वहाँ पर लिखा है, फीफा विश्व कप 2022 कतर। तो ऑलमोस्ट आप Teligram चैनल मेरा ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको बहुत सारी हेल्प मिलेगी। तो जितने आगामी खेल प्रतियोगिताएं उसकी एक पीडीएफ मैंने दी थी, उस उसी से क्वेश्चन है बिल्कुल ही। अगर आप उसको एक बार देख के भी गए होंगे तो क्लियर हो जाएगा। कतर कई मायनों में चर्चा में भी था दोस्तों। सैंतीस नंबर में सी ऑप्शन। थर्टी एट, सुरक्षा कवच योजना यूपी गवर्नमेंट महिला सुरक्षा के लिए। फरवरी 2011 में जो डिफेंस एक्सपो बार बार रिपीट हो रहा है सवाल, पिछली दो तीन परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, इलेवेंथ डिफेंस एक्सपो था ये। निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेशन नकेल, ऑपरेशन नकल यहाँ पर हिंदी में ऐसे जनरल लिख दिया गया है, ऑप्शन नकेल नकल पढ़ सकते हैं आप इसको, ड्रग्स के विरुद्ध लिया गया ये, यानी डी ऑप्शन यहाँ पर याद रखेंगे। इकतालीस। और दोस्तों इस क्वेश्चन की जो पीडीएफ है आपको Teligram से मिलेगी। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक राजेंद्र प्रसाद। तो मोस्टली क्वेश्चन यहाँ पर इस स्टूडेंट के सही हैं जिसका ये पीडीएफ है। फोर्टी टू देखते हैं। टाइगर रिजर्व झारखंड राज्य में स्थित है। तो दोस्तों वाल्मीकि नेशनल पार्क बिहार राज्य में, मानस असम, इंद्रावती छत्तीसगढ़ और पलामू झारखंड राज्य में स्थित है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं। लैगून झील एक उदाहरण है। कौन सा लैगून झील का एक उदाहरण है यहाँ पर? तो गोविंद सागर, डीडवाना, सांभर, चिल्का झील। दोस्तों झीलों के टाइप में आपको पढ़ाए गए हैं अलग अलग कौन कौन सी झीलों के प्रकार होते हैं। तो चिल्का झील जिसको लैगून या अनूप झील के रूप में हम लोग जानते हैं, लैगून मतलब समुद्र का किनारा, जो समुद्र का पानी स्थल पर आ जाए और जमा, अगर वो जमा हो जाए तो एक झील का निर्माण करेगा, उसी को लैगून झील कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, जैसे उड़ीसा की चिल्का झील। अब गोविंद सागर, गोविंद सागर आपको पता है कि मानव निर्मित झील है, और डीडवाना और सांभर राजस्थान की दोस्तों मोस्टली जो झील है वो वायु निर्मित झीलें हैं, तो इनमें कैटेगरी आपको आसानी से मिल जाएगी। हालांकि क्वेश्चन पेपर जो है सेटअप किया गया है, मेरिट इसमें बहुत ज़्यादा जाएगी, इवन नाइन्टी प्लस ही रहेगी, क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट बहुत कम है। पेरू की राजधानी कौन सी है दोस्तों? लीमा। ठीक है दोस्तों, पेरू की राजधानी क्या है? Lima. Quito, Santiago, Caracas, South अमेरिकी जितनी भी कंट्री हैं सारे आपको बताए गए, रटवाए गए हैं, नॉर्मल से क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट देखिए, देखते हैं। लानक ला दर्रा। दोस्तों ला वाले मैक्सिमम जो पासेज हैं जम्मू कश्मीर लद्दाख क्षेत्र में ही हैं, तो 45 का ए ऑप्शन। कुछ आप ट्रिक भी यूज़ किया करिए जनरल। ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत यूरोप महाद्वीप में है, बी ऑप्शन। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 याद रखना है। अशोक के अभिलेखों की लिपि किस लिपि में लिखे गए? तो खरोष्ठी, आरामाइक और ब्राह्मी, तीन लिपियाँ आपको वहाँ पे बताई गई हैं अशोक के अभिलेखों की, खरोष्ठी, आरामाइक और ब्राह्मी। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन आप देख सकते हैं, ब्राह्मी मिलेगा यानी डी ऑप्शन। बाकी की तीन लिपियाँ कौन है? खरोष्ठी, आरामाइक और ब्राह्मी। सर्वाधिक अभिलेख जो अशोक के थे वो किस लिपि में लिखे गए थे? आंसर उसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। जितने भी लोग जीएस पढ़ने वाले, बहुत ज़्यादा जीएस पढ़ने वाले हैं लोग, वो सब कुछ चीज़ों को बेसिक जो सवाल हैं वो आप भूलें नहीं। नेक्स्ट देखिएगा, भारत में निम्नलिखित में से प्रथम सहायक संधि हस्ताक्षर करने वाला, सहायक संधि वेलेजली आपको पता है 1798, ठीक है दोस्तों। तो हैदराबाद के निज़ाम, हैदराबाद पहला शामिल किया गया था, तो हैदराबाद के निज़ाम, जबकि फिर आप आपको याद होगा 1801 या 2 के आसपास पेशवा बाजीराव ने इस पर साइन किया था। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया प्रथम सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला कौन था, तो कौन थे वो? हैदराबाद के निज़ाम, ठीक है दोस्तों। पंडिता रामाबाई, ये पंडित जो राम, पंडिता रामाबाई जो थी एक महान विदुषी थी, संस्कृत लैंग्वेज से कंठस्थ थे इनको बहुत सारे श्लोक, और फिर आगे इन्होंने अदर अदर लैंग्वेजेस में काम भी किया। महिला शिक्षा इवन महिलाओं के एजुकेशन को लेकर के इन्होंने ज़्यादा इनका मूवमेंट चर्चा में था, तो आप जानते हैं मॉडर्न से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो ये रहे दोस्तों पचास सवाल जनरल अवेयरनेस के। आई होप आपको समझ में आ गए होंगे, और जहाँ पर भी कंफ्यूजन हो जिस क्वेश्चन पे आप कमेंट करिएगा, हो सकता है आपके हिसाब से सही हो तो फिर मैं उसको करेक्ट करूँगा। चलो दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.